नमस्कार, Equality news prime time bulletin में मैं शैला आप सभी का स्वागत करती हूँ। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सीमा सड़क संगठन के तिरसठवें स्थापना दिवस के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम में हिस्सा लिया। इस दौरान उन्होंने कार्यक्रम में अपना संबोधन भी दिया। राजनाथ सिंह ने कहा कि भारत की सीमाओं की रक्षा करने वालों को ज्यादा से ज्यादा सुविधाएं मुहैया कराना सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। उन्होंने कहा कि सीमावर्ती क्षेत्रों का विकास सुनिश्चित करना सरकार की व्यापक रक्षा रणनीति का एक प्रमुख हिस्सा है।
और देश के नागरिकों से बड़ी ताकत इस दुनिया में और कोई नहीं है, यह भी मेरा स्पष्ट मानना है। जैसे जैसे समय बदलता जा रहा है, देश दुनिया के बाकी हिस्सों में विकास बढ़ता जा रहा है। हम अपने सीमाई क्षेत्रों के विकास में भी तेजी से आगे बढ़ने के लिए कमिटेड हैं। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन इसमें निश्चित ही बड़ी अहम भूमिका निभा रहा है। और साथियों, जो लोग हमारी सुरक्षा के लिए दिन रात लगे हुए हैं, जो इस देश की सीमा के संतरी हैं, उनको अधिक से अधिक सुविधाएं उपलब्ध कराना यह हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है। वैसे तो आमतौर पर संतरी को कमतर कमतर आंक लिया जाता है, उसका मूल्यांकन ठीक तरीके से नहीं किया जाता है। आम बोलचाल में किसी बात पर कहा जाता है कि मंत्री से संतरी तक कोई नियम लागू हो गया, यानी मंत्री को शीर्ष पर माना जाता है और संतरी को सबसे निचले पायदान पर। पर संतरी क्या होता है, इसे इकबाल साहब के सारे जहां से अच्छा गीत में देखा जा सकता है। इसमें उन्होंने पर्वतों ने पर्वतों में सबसे ऊंचे हिमालय को संतरी कहा है। मैं खुद ऐसा मंत्री हूं जो अपने देश के संतरी को, उनके कद को अपने से कहीं ऊपर मानता हूं। और जब भी उनसे मुलाकात होती है, स्वाभाविक रूप से एक सम्मान का भाव उनके प्रति मन में पैदा होता है और यह सम्मान हमेशा ही रहता है, लेकिन प्रत्यक्ष रूप से देखने के बाद स्वाभाविक रूप से इसमें वृद्धि भी होती है। मैं सचमुच ऐसे कर्मयोगियों को मैं नमन करता हूं।
छत्तीसगढ़ के कोंडागांव जिले के सुदूर ग्रामीण और पिछड़े क्षेत्रों के बच्चों की शिक्षा में जवान योगदान दे रहे हैं। वामपंथ उग्रवाद से लड़ने के अलावा भारत तिब्बत सीमा पुलिस ने छत्तीसगढ़ में सुदूर इलाकों के स्कूली छात्रों के लिए कोचिंग की शुरुआत की है।
छत्तीसगढ़ के कोंडागांव जिले के सुदूर ग्रामीण और पिछड़े क्षेत्रों के बच्चों की शिक्षा में जवान योगदान दे रहे हैं। गौरतलब है कि वामपंथ उग्रवाद से लड़ने के लिए आईटीबीपी को 2009 से छत्तीसगढ़ में तैनात किया गया है। बल ने पिछले वर्षों में कई सिविक एक्शन कार्यक्रम आयोजित किए हैं। आईटीबीपी ने छत्तीसगढ़ में पिछले कुछ वर्षों में तीरंदाज, हॉकी, जूडो और एथलेटिक्स में सैकड़ों स्थानीय छात्रों को प्रशिक्षित कर उन्हें राज्य और राष्ट्रीय स्तर का खिलाड़ी बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। जिले के मुंजमेटा, फरसागांव, झारा और धौडाई गांव में कई जगहों पर आईटीबीपी के उनतीसवीं बटालियन के जवान करीब 200 छात्रों के लिए कोचिंग कक्षाएं संचालित कर रहे हैं। पर्वतीय प्रशिक्षित बल आईटीबीपी के जवान छात्रों को एकलव्य और नवोदय स्कूल में प्रवेश परीक्षा उत्तीर्ण करने की तैयारियों में भी मदद कर रहे हैं। बता दें कि पिछले कुछ हफ्तों से लगभग 200 स्थानीय आदिवासी छात्रों को कोचिंग प्रदान की जा रही है। इन क्षेत्रों के लोग इन कोचिंग कक्षाओं में अपने बच्चों को भेज रहे हैं। आईटीबीपी इन छात्रों को जरूरत पड़ने पर अध्ययन सामग्री भी उपलब्ध करा रही है।
स्वास्थ्य सेवाओं की पोल खोलने वाला एक और ताज़ा मामला उत्तर प्रदेश के बलिया से सामने आया है, जहां रेवती में एम्बुलेंस संचालक ने तेल नहीं होने के कारण जाने से इनकार कर दिया तो परिजन मरीज को ठेले से लेकर अस्पताल गए।
अब इस घटना का वीडियो भी सोशल मीडिया पर कई जगह शेयर किया गया है, जो कि खूब वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि एक मरीज को उसके परिजन ठेले पर लेकर जा रहे हैं। यह वीडियो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र रेवती का बताया जा रहा है। इस संबंध में मुख्य चिकित्सा अधिकारी बलिया नीरज पांडे का कहना है कि मरीज के सर में दर्द होने के बाद उसे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर लाया गया था। इसके बाद मरीज को वहां से रेफर कर दिया गया, लेकिन एम्बुलेंस में तेल न होने पर सीएमओ ने बताया कि एम्बुलेंस एक रात पहले ही बनारस से आई थी और उसमें तेल नहीं था, इस वजह से उसे एम्बुलेंस नहीं मिल पाई। इसके बाद मरीज के परिजन उसे ठेले पर ही ले गए। इस संबंध में जांच की जा रही है। मामला अति गंभीर है। जांच में जो भी दोषी होगा उसके खिलाफ कार्रवाई किए जाने की जानकारी भी दी जा रही है।
झारखंड के जमशेदपुर में टाटा स्टील फैक्ट्री के कोक प्लांट में कथित तौर पर बैटरी फटने से आग लग गई है। ब्लास्ट के बाद पूरे क्षेत्र में भगदड़ मच गई। आग लगने और गैस रिसाव होने के बाद कर्मचारियों को तत्काल सुरक्षित बाहर निकाला गया।
आगजनी की घटना की सूचना मिलते ही मौके पर तुरंत दमकल की गाड़ियां पहुंची और आग पर काबू पा लिया गया। कुछ कामगारों के जख्मी होने की भी सूचना है। ये घटना सुबह करीब साढ़े दस बजे की बताई जा रही है। घटना की जांच के आदेश दे दिए गए हैं। बताया गया है कि टाटा स्टील में सुरक्षा मानकों का सख्ती से पालन किया जाता है। सेफ्टी ऑफिसर हर पल पैनी नजर रखते हैं। इसके बावजूद इस हादसे की वजह से सुरक्षा प्रबंध पर कई सवाल खड़े हो गए हैं। फिलहाल इस संबंध में कोई भी अधिकारी कुछ बताने को तैयार नहीं है। आगे की जांच जारी है।
मई में एक बार फिर महंगाई का झटका आम लोगों को लगा है। घरेलू रसोई गैस सिलेंडर के दामों में एक बार फिर इजाफा देखने को मिला है। गैस के दाम में पचास रुपए की वृद्धि की गई। आज से ही सिलेंडर के नए दाम देश भर में लागू हो गए हैं।
पेट्रोल, डीजल और सीएनजी के दाम में तो लगातार इजाफा हो ही रहा था, लेकिन अब एलपीजी गैस के दाम भी लगातार बढ़ रहे हैं। आज तेल कंपनियों ने घरेलू रसोई गैस सिलेंडर का दाम पचास रुपए और महंगा कर दिया है। आम लोगों की जेब पर अब एक बार फिर महंगाई का बोझ बढ़ जाएगा। वहीं कंपनियों ने कमर्शियल रसोई गैस सिलेंडर के दाम भी इसी महीने बढ़ाए हैं। मई में एक बार फिर महंगाई का झटका आम लोगों को लगा है। घरेलू रसोई गैस सिलेंडर के दामों में पचास रुपए की वृद्धि हुई है। आज से ही सिलेंडर के नए दाम देश भर में लागू हो गए हैं।
मुंबई के सांताक्रूज इलाके में एलआईसी ऑफिस के टॉप फ्लोर में शनिवार सुबह भीषण आग लग गई। यह आग कंप्यूटर सेंटर में लगी है। दमकल की आठ गाड़ियां मौके पर आग बुझाने के लिए मौजूद रही। सुबह का वक्त होने के कारण ऑफिस में सिक्योरिटी स्टाफ के अलावा कोई नहीं था। सभी को समय पर एलआईसी ऑफिस से बाहर निकाल लिया गया। मध्य प्रदेश में धार्मिक द्वेषता बढ़ाने वाली घटनाओं को सख्ती से रोके जाने के लिए साथ ही इस प्रकार के कृत्य करने वाले लोगों पर तुरंत प्रभाव से प्रतिबंध लगाए जाने की मांग को लेकर बहुजन समाज पार्टी जिला इकाई मंदसौर द्वारा मध्य प्रदेश के सिवनी जिले में आदिवासी लोगों के विषय में राज्यपाल के नाम कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा गया। बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ताओं द्वारा यह चेतावनी भी दी गई कि अगर इस प्रकार की घटनाओं की पुनरावृत्ति होती है तो बहुजन समाज पार्टी के द्वारा उग्र आंदोलन करते हुए सभी जिला मुख्यालयों पर धरना प्रदर्शन किया जाएगा, जिसकी समस्त जवाबदारी शासन प्रशासन की होगी।
देखिए, सिवनी में दो आदिवासी व्यक्तियों की कुछ तथाकथित हिंदू संगठनों के द्वारा पीट पीट कर हत्या कर दी गई, जो कि अत्यंत दुखद है और इस तरह की घटनाएं पूरे प्रदेश एवं देश में लगातार घट रही हैं, जहां मॉब लिंचिंग और ऐसी कई घटनाएं तथाकथित हिंदू संगठनों के द्वारा की जा रही हैं, जो कि पूर्णतः अनुचित एवं देश हित में नहीं है। इससे वर्ग भेद और वर्ग संघर्ष की स्थिति निर्मित हो रही है। शासन को इस तरफ तत्काल प्रभाव से ध्यान देना चाहिए। जो पीड़ित परिवार हैं उनके साथ न्याय होना चाहिए और जिन्होंने हत्याकर्ता जो हैं उनको तुरंत प्रभाव से कोर्ट, फास्ट ट्रैक कोर्ट में चलाकर केस को और उन्हें फांसी की सज़ा दिलवानी चाहिए तथा परिवार के एक एक सदस्य को शासकीय नौकरी देना चाहिए और शासन के द्वारा एक एक करोड़ का मुआवजा उन लोगों को देना चाहिए और ऐसी घटनाओं को तुरंत प्रभाव से रोकना चाहिए।
प्राइम टाइम बुलेटिन में अभी के लिए बस इतना ही। खबरों की अधिक जानकारी के लिए आप बने रहिए Equality News के साथ। साथ ही अन्य खबरों के लिए आज ही Equality News के फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।